हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग, जी हाँ साथियों, HSSC भर्तियों में फर्जीवाड़े को लेकर एक और बड़ा खुलासा हुआ है। haryana police समेत कई भर्तियों का नाम सामने आया है। अगर आप इस इन्फॉर्मेशन के बारे में पूरी जानकारी चाहते हैं तो वीडियो अंत तक जरूर देखें। नमस्कार दोस्तों, मैं Vijay Kasana DIGITAL FREE SHIKSHA के YouTube Channel पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, अगर आपको हरियाणा की किसी भर्ती से रिलेटेड जानकारी चाहिए तो आप रेगुलर इस चैनल के साथ बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि हमारे चैनल पर हरियाणा की सभी भर्तियों की जानकारी सबसे पहले और विश्वसनीय जानकारी आप तक पहुंचाई जाती है। चलिए अब देख लेते हैं आज की बड़ी खबर। देख सकते हैं साथियों, अमर उजाला न्यूज़पेपर में आज ये बड़ी खबर आई है कि मानिक सिंह का खुलासा, नौ प्रतियोगी परीक्षाओं में दूसरों की जगह बैठा है। यानी कि ये कैंडिडेट HSSC की ही नौ भर्तियों में पेपर दे चुका है दूसरे कैंडिडेटों की जगह। तीन लोगों की पुलिस भर्ती के और अन्य पटवारी, लैब टेक्नीशियन, कमांडो, एएलएम आदि पदों के पेपर इस कैंडिडेट ने दिए हैं दूसरे कैंडिडेटों की जगह। यानी कि साथियों सीटर है। और haryana police male constable भर्ती में जिस हिसाब से प्रक्रिया चल रही है साथियों, सीटर गैंग वाले कैंडिडेट बहुत ही ज़्यादा पकड़ में आ रहे हैं। रेगुलर एक दो कैंडिडेट, एक दो कैंडिडेट जैसे ही ये पीएमटी शुरू हुई थी तब से और 21 तारीख तक जब पीएमटी खत्म हुई है तब तक रेगुलर रूप से बंदे पकड़े गए हैं साथियों। अब उन कैंडिडेटों का रिमोंड, रिमांड हो रहा है तो रिमांड में खुलासा किया जा रहा है। ये पूरी खबर देख लेते हैं। पुलिस भर्ती फर्जीवाड़ा में गिरफ्तार मानिक सिंह ने पुलिस पूछताछ में बताया कि दूसरे की जगह नौ प्रतियोगी परीक्षाएं दी हैं। उसने दूसरे की जगह तीन बार पुलिस भर्ती की परीक्षा दी है। इसके अलावा पटवारी, लैब टेक्नीशियन, कमांडो, एएलएम आदि पदों के लिए भी उसने दूसरे की जगह परीक्षा दी। उसने परीक्षा देने के लिए उम्मीदवारों से नौ लाख से अठारह लाख रुपए तक वसूले हैं। पंचकुला एसीपी विजय नेहरा ने बताया कि पुलिस भर्ती में फर्जीवाड़े की जांच जारी है। अब तक हुई पूछताछ में आरोपी मानिक सिंह ने माना है कि उसने पुलिस भर्ती की लिखित परीक्षा देने के एवज में अंकित, अमित और संदीप लाटर से नौ नौ लाख रुपए लिए थे। इसके अलावा पटवारी, लैब टेक्नीशियन, कमांडो, एएलएम आदि पदों के पेपर देने के बदले उम्मीदवारों से अठारह लाख रुपए तक लिए गए थे। ये बात साथियों आरोपी ने कबूल की है। जो मेन सरगना है इस कार्य के पीछे वो है अशोक। अशोक ने भी कुछ प्रतियोगी, प्रतियोगियों के बदले दी है परीक्षा। अब तक उन्नीस गिरफ्तार हो चुके हैं इस केस में। पुलिस भर्ती की लिखित परीक्षा में सरगना अशोक निवासी हिसार की गिरफ्तारी के लिए पुलिस छापे मार रही है। पूछताछ में सामने आया है कि अशोक उम्मीदवारों की सेटिंग कर मानिक सिंह से परीक्षा दिलाता था। मानिक ने बताया कि अशोक ने भी कुछ प्रतियोगियों की जगह खुद भी पेपर दिया है। एसीपी ने बताया कि फर्जी डॉक्यूमेंट बनवाकर आरोपी मानिक सिंह परीक्षा देता था। उन्होंने बताया कि अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में बायोमेट्रिक जांच नहीं हुई, इसलिए ये आरोपी बचने में सफल रहे हैं।
दूसरे की जगह परीक्षा देने वाले अन्य आरोपियों की तलाश जारी है। साथियों, जो भी कैंडिडेट जिसने सीटर बैठाए हैं उन सभी की गिरफ्तारी के लिए तलाश जारी है। 19 कैंडिडेटों को अब तक गिरफ्तार किया जा चुका है। इस मामले में जल्द ही अन्य आरोपियों को भी गिरफ्तार कर लिया जाएगा। और साथियों, एक और बड़ा अपडेट आ रहा है, 40 महिला उम्मीदवारों की लिखित परीक्षा में गड़बड़ी। जी हाँ साथियों, अब जैसे जांच चल रही है तो एक से एक खुलासे लगातार हो रहे हैं। विजय नेहरा ने बताया कि 40 महिला उम्मीदवारों की लिखित परीक्षा में गड़बड़ी का मामला सामने आया है। इसे लेकर महिला उम्मीदवारों को समन भेजा गया है, लेकिन अभी तक एक भी महिला उम्मीदवार पेश नहीं हुई है। उन्होंने कहा कि अगर ये लोग पेश नहीं होंगी तो उनको गिरफ्तार किया जाएगा, यानी कि समन भेजा गया है, जांच के लिए बुलाया जा रहा होगा। अगर कोई कैंडिडेट सही है तो वो उसको पेश होने में कोई दिक्कत भी नहीं है साथियों, वो जाकर अपनी जो भी समस्या है, जो उनके सवाल हैं, उनके सवालों का जवाब दे। तो साथियों, ये अपडेट यानी कि कड़ी से कड़ी लगातार खुल रही हैं और अच्छी बात है कि ये जो फर्जी लोग हैं या फर्जी कैंडिडेट हैं भर्तियों से बाहर हो जाएं उतना ही अच्छा है। और चेयरमैन साहब इस मामले में साथियों बहुत ही एक्टिव भी हैं, क्योंकि लगातार आपको पता होगा न्यूज़ में भी आ रही है कि लगातार उनको धमकियां भी मिल रही हैं और ये कैंडिडेट साथियों पकड़े जा रहे हैं। तो उनकी जो कार्यशैली है जिस हिसाब से बार बार बायोमेट्रिक करवाना, उसी के द्वारा ये पकड़े जा रहे हैं। और अब तो उन्होंने घोषणा भी की है कि ज्वाइनिंग के समय भी बायोमेट्रिक की जाएगी, जिससे अगर और पूरे प्रोसेस में फर्जी कैंडिडेट आता है तो ज्वाइनिंग के समय तो असली कैंडिडेट आएगा ही आएगा। जो इस फर्जीवाड़े के ऊपर आपकी क्या राय है कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो यहाँ तक देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।